जय माता दी दोस्तों, आज सभी का मेरे चैनल Bhagwati creation में बहुत बहुत स्वागत है। आज अपनी इस वीडियो में हम Mata rani के लहंगे देखेंगे। आज अपनी इस वीडियो में मैं कोई मेकिंग प्रोसेस नहीं बताऊंगी, पर आप किस प्रकार से कपड़ों से और लेसेस से, तरह तरह की लेसेस से अपनी देवी जी का lehenga design कर सकते हैं ये बताऊंगी। देखिए, ये पहला lehenga है, ये रेड और येलो कॉम्बिनेशन में है, बहुत बेसिक कॉम्बिनेशन है ये। इसमें हमने बारीक बारीक लेसेस लगा ली हैं और इस तरीके से इसको design कर दिया है। कंट्रास्ट में हमने इसका दुपट्टा ले लिया है और उस पर भी अच्छे से लेस लगा ली है। इस तरीके से ये कंट्रास्ट में हमने ये lehenga तैयार कर लिया है और आप इसका लुक देख सकते हैं। इस तरीके से आपकी lehenga लुक आ जाएगा। ये दूसरा lehenga देखिए, इसमें तीन कलर का यूज़ हुआ हुआ है, येलो, पिंक और ग्रीन। इस तरीके का कॉम्बिनेशन मैंने अपनी वीडियो में भी एक लहंगे में यूज़ करा हुआ था, जिसको आपने बहुत पसंद किया था। इस तरीके का कॉम्बिनेशन आप देवी जी के लहंगे के लिए सेलेक्ट कर सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा लगेगा। अभी आप तीसरा आर्टिकल देखिएगा, इसमें अगर आपके पास कम कपड़ा है तो आप उस कपड़े का lehenga बना लीजिएगा और उसके कॉम्बिनेशन से ही इसमें चुनरी बना लीजिएगा और थर्ड कलर जो आप चूज़ करेंगे उस कलर की आप इसमें लेस लगा लीजिएगा। इस तरीके से आपका थ्री डी लुक में ये देवी जी का lehenga बनकर तैयार हो जाएगा। ये बहुत सिंपल और सोवर lehenga बन जाएगा। ये हमारा फोर आर्टिकल है, इसमें हमने जो है कटवर्क की लेस का यूज़ किया हुआ है। ये लेस हमने ट्रिपल और डबल लेयर में लगा रखी है। डबल लेयर हमने इसमें पटके में लगाई हुई है और ट्रिपल लेयर हमने इसमें लहंगे के घेर में लगाई हुई है। इस तरीके से आप इस तरीके की लेसेस का यूज़ कर सकते हैं चौड़ा बॉर्डर बनाने के लिए। अब यहाँ पे हमारा फिफ्थ आर्टिकल आ जाता है। अगर आपके पास नेट है जिस पे बहुत हैवी वर्क हुआ हुआ है तो उसमें आप देवी जी का lehenga बनाते समय लेस को जो है स्किप कर सकते हैं, तो उसका लुक जो है कुछ इस प्रकार से आ जाएगा, जिसमें lehenga आपका बहुत हैवी दिखाई देगा। पर इसमें आप ध्यान रखें, जो आप अस्तर यूज़ करें वो साटन का यूज़ करें। अपने सिक्स आर्टिकल में देखिएगा दोस्तों, अगर आपके पास जो कपड़ा है उसमें सेल्फ में बहुत अच्छा वर्क हुआ हुआ है तो आप उसमें लेस जो है गोल्डन या सिल्वर कलर की कॉम्बिनेशन के हिसाब से आप उसमें लगा लीजिएगा। इससे जो कपड़ा है उसका design जो है वो हाईलाइट हो जाएगा और वो बहुत सोवर सिंपल सा lehenga बन जाएगा, जो कि बहुत अच्छा लगेगा, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं। अब अपने एट आर्टिकल में देखिएगा दोस्तों, इसमें जो नेट है इस पर काफ़ी हैवी design हो रहा है, काफ़ी हैवी वर्क हो रहा है और साथ ही साथ इसमें काफ़ी सारे कलर्स का यूज़ किया गया है। इसमें ग्रीन कलर को काफ़ी हाईलाइट किया गया है, तो इस तरीके से हम इस कलर को इसमें लेसेस के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि इसमें नीचे की तरफ इसमें रिबन का यूज़ किया हुआ है। इस तरीके का यूज़ आप लहंगे को हाइट देने के लिए भी कर सकते हैं। साथ ही साथ इसमें गोल्डन कलर के गोटे का यूज़ किया गया है और इसमें कुछ बीड्स का यूज़ किया गया है, जिसे इसे काफ़ी हैवी लुक दिया गया है।
अब अपने नाइन आर्टिकल में देखिएगा दोस्तों, इसमें प्लेन कपड़े पे एक चौड़ा बॉर्डर लगाया गया है। ये चौड़ा बॉर्डर बारीक बारीक लेसेस को बराबर बराबर लगाकर, बिल्कुल पास पास लगाकर बनाया गया है। अगर आपके पास प्लेन फैब्रिक है और बहुत ही बारीक लेस है तो आप इस तरीके का उसमें चौड़ा बॉर्डर बनाकर अपनी देवी जी का lehenga तैयार कर सकते हैं। अपने इस नाइन आर्टिकल में देखिएगा दोस्तों, ये जो है lehenga ये बंधेज में है। अगर आपके पास बंधेज में कोई कपड़ा है तो उसमें आप लेसेस का जो है हाईलाइट ना करें। बंधेज का कपड़ा अपने आप में बहुत रिच और हैवी लुक देता है, तो इसलिए हम यहाँ पे जो लेस जो है वो हल्की यूज़ कर सकते हैं। पर हाँ, उसमें आप गोल्डन या सिल्वर कलर की या बंधेज के सेम कलर की आप उसमें लेस यूज़ कर लीजिएगा। ये हमारा टेन आर्टिकल है दोस्तों। इसमें जो देवी जी का lehenga बनाया गया है ये गोटा फैब्रिक से बनाया गया है। अगर आपके पास गोटा फैब्रिक है तो आप इस प्रकार से ये lehenga बना सकते हैं। ये lehenga एक बुकरम बेस्ड lehenga है। इस तरीके के लहंगे की वीडियो मैंने अपने चैनल पे बहुत सारी बना रखी हैं, आप मेरा चैनल विजिट कर सकते हैं, देख सकते हैं, आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी।
इस तरीके से मैंने आपको तरह तरह के फैब्रिक से देवी जी का lehenga बनाना बता दिया है। आप किस प्रकार से फैब्रिक और लेसेस के थ्रू देवी जी का lehenga बना सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें।